आज हम लोग बना रहे हल्वा मच्छी की बिरियानी दिखाती हूँ कैसे बनाते हूँ यह हल्वा मच्छी मैंने छे साथ पीस लिए हूँ मैंने साथ पीस लिए हूँ इसको अब हम लोग लगाएंगे मसाला दिखाती हूँ यह दिखें अभी हम लोग मच्छी को मसाला लगाते हैं दिखाती हूँ एक चमच अद्रक लसुन का पेस्ट और नमक नमक जितना की मच्छी है उतने ही सबसे नमक को उके अब दिखाती हूँ इसमें क्या क्या ड़लेगा मिर्चि पाऊदर देड़ चमच धना पाऊदर एक चमनमच बरिष़ख पाऊदर एक चमनमच थाल्दी पाऊदर एक चमनमच और यह बरिष़घ जीराप मैं इसमें सब दाल दूंगे इसको अच्छी तरह से मिक्स करूंगे और आप चाहिए तो लिम्भू का रज दाले या तो इमली का यह देखें ना इमली का पल्प एक चमच को मैं इसको मिक्स करूंगे इसको अच्छी तरह से मिक्स करके मच्छी का मसाला लगाओंगे यह दीखें न अब मिक्स मसाला लगा यह देखें ना अब महिए मच्छी के मंच्छी का मसाला से किसे कैसी बिर्यानी बनाते है लिखा हुआ गया अब में मची फ्राइई कर रहे हैं जो अपनी मसाणे लगाए इस में के टेल दालने का के यह भी इटिशी । आब मैं मोची दाल जा रक्सक्शा सते हुआ और मिंची था कि त्यक्ष्य घ्ररम इसको पुन बीरिया में यूज करेंगे आवाज को इगनल कर दो मेरे को सर्दी हो गई है तब यह खरा है इसलिए आवाज ऐसी आ रही है यह देखिए ना यह है बास्मती चावल इसको मैंने दो कप भीगने रख दियू अभी चावल के लिए पाने रख दिया भी इसमें जीर पुदिना कोतम बीर और थोड़ा सा लिम्बू का रज जिसमें चावल और आपके गरम मसाले यह देखिए है ना जीरा मिर्ची धना पड़ बरिशत पड़र आपका गरम मसाला और दो लिम्बू के दो यह दालिए उन्च लिम्बू लिम्बू से चावल अच्छा खिलता है और नमक नमक जितने अपने चावले उतने चावले दाल चुकी है अब इस चावल को पूरी तरह से पुरी तरह से कूख करने हैं कि आप म्र्म जिक की विप처 के बना रहे हैं इसको स्थ्ब्र स्धाइब भूं तर्ह सम्खशाist, tels Джi Arb आप अपने जान करते हम ही जर्टि हर दिखाते ही यह चुटी हैं ही आप दीखाते हूं पूरियानि कैसे बना टे यह दो तीन चमछ तेल गरम हो चुक है अभी इसमें हम लोग सब अपके गरम मसाले डालेंगे विलाइची दालचीन कालामीरी यह जो फूल रहता है वो यह देखें ना अभी इसको गरम खुश्बू आने तक थोड़ा तेल में गरम करो यह देखें ना अभी इसमें लोग डालेगे अधरक लशुन का पेज एक चमबच यह दिक्थी अधरक लशुन का पेज अच्छी तदून दें अफर्सीड डालेंगे इसमें एक अधा टमाट़ अधर क्यों और देखें है अपने टमाटल गल चुका है अब दिखाती इसमें क वापस से हल्दी पाउडर जीरा पाउडर एक चमबच बरिशब पाउडर एक चमबच धना पाउडर एक चमबच गरम मसाला एक चमबच और लाल मिर्ची पाउडर चमबच अब इसमें डालने का वापस इसको हिलाने का यह देखिए और यह एक बड़ा चमबच बिर्यानी मस मसाला आपके पास कुन सी भी बिरियानी चिकन मटन वेज नौन वेज बिरियानी मसाला रहेगा ना वो एक बड़ा चमबस दालने का और इसको वापस से लाने का यह देखें यह जो मैंने मसाला दिखाई थी मच्ची को लगाए होगा उसमें थोड़ा सा पानी डाल के यह भी जिसको चैया आलु चाहिए तो आलु डालो तो महँद दालो अब एक चमबस दही डालेंगे इसमें अब आपको पों दही नहीं डाले इसले दिमियाच पे घ्यास रखके एक चमबस दासे लाईर जाही को भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे उसमें बी अब हो चुका है और एक मिर्ची और लिम्बू का एक थोड़ा सा रजकी के खट्टा उसमें है ज्यादा इसको अच्छी तरह से हम लोग हिलाएंगे यह देखें अपना भी तयार है आप दिखाती हूं मैं इसमें ज्यादा ने इसको मच्छी दालने का दालो नहीं दालेंगे चलेगा दो या तीन ज्यादा ने प्रेवर आने के लिए शिफ दालने का और उसमें उपर मसाला लगाने अब इसको हिलाने का ने इसमें मिक्स हो जाना चाहिए दो या तीरा बापी के आपन उपर रखेंगे यह देखें है ना अने मच्छी तीन पीस दाल चुकी हो अंदर यह देखें उपर से चावल डाले लिए यह देखें है यह अपनी तयारे दम के लिए अब मैं दिखाती हूं इसके उपर मच्छी लगा कि है यह देखें यह ऐसा कि मेरे इस्टायल क्या आप कैसे बनाते हो दिखाऊ मुझे कभी भी कमेंड में बोलो यह देखें है अब हम दर लोगे इसके उपर दिरिस्ता को तंबेख और थोड़ा सा ओईल हो गया है आपको चाहिए तो कलर डालो हम लोग नहीं दालते हैं हो गई ना तयार यह बढ़ें है नहीं देखें है एक आर देखें अरे दास बीज मीनिट के लिए बिर्याने रख दी है ने दम पे लिए यह देखें है यह देखें है नो हो गई